गाईज आज मैं आपको टाइम ट्रेवल यानि की समय यात्रा के बारे में बताऊंगी टाइम ट्रेवल साइन्स की दुनिया में सबसे इंट्रेस्टिंग और कन्फूजिंग टॉपिक है टाइम ट्रेवल से रिलेटेड आपने कई सारी वीडियोज देखी होंगी बिद आज मैं आपको बहुते शॉट वे में टाइम ट्रेवल को एक्स्प्लेइन करूँगी तो तयार हो जाओ ये है कंट्रोलिंग ट्रेवल फैक्स जहां आपको मिलेंगे इंट्रेस्टिंग फैक्स लगातार जब अलबर्ट आइंस्टीन ने थियोरी ओफ रिलेटिविटी यानि सापेक्षतावाद का सिध्धान पबलिश किया तो उसी सिध्धान के आधार पर टाइम ट्रेवल की कलपना की जाने लगी आइंस्टीन के थियोरी ओफ रिलेटिविटी सिधान के पबलिश होने से पहले लोगों में केवल एक ही ओधालना थी कि ब्रिम्हांड में समय की गती हर जगे वही है जो पृत्वी पर होती है उनका मानना था कि समय जिस रफटार से पृत्वी पर गुजर रहा है उसी प्रकार ब्रम्हान में दूर कहीं किसी दूसरे ग्रह पर भी समय इसी रफटार से गुजर रहा होका लेकिन आइंस्टीन ने लोगों की इस अवधाना को गलत सावित कर समय की एक अलग परिभाशा द परेटा है इंग्लान के मश्वूर लेकक हल्बर्ट जॉर्ज वेल्स ने 1895 में दर टाइम मशीन नामक एक उपन्यास पब्लिश किया तो पूरी योरप में तहलका मच गया इस उपन्यास में वेल्स ने टाइम मशीन की अद्बुत कलपना की हालांकि वेल्स के उपन्यास मे विवहारिक रूप से कई shortcomings थी तो क्या time travel possible है या नहीं आईए जानते हैं अगर वेक्यानिक डेस्टिकोर से देखा जाए तो समय यात्रा संबव है अगर देखा जाए तो हम सभी समय में यात्रा कर रहे हैं हम सभी भूतकाल से निकल कर वर्तमान में होते हुए लगातार भविश की ओर आगे बढ़ते चले जा रहे हैं और इसी को ही समय यात्रा कहते हैं हमारी समय में यात्रा की दर एक घंटे प्रति घंटे की दर से है यानि कि हमें भविश में एक घंटा आगे जाने के लिए एक घंटे का ही समय अंतरा लगेगा अगर हमने इस दर को एक घंटे प्रतिघंटे की दर से अधिक कर दिया तो समय की यात्रा की जा सकती है ऐसा कहा जाता है कि भविश की यात्रा करना तो possible है लेकिन past की यात्रा करना मुश्किल है स्टीफन हॉकिन्स ने बताया कि अगर भूत काल यात्रा संभव भी है और अगर टाइम मशीन बविश में बना भी पाए तो टाइम मशीन के बनाने के समय से पहली की यात्रा करना संभव नहीं है तो ये था टाइम ट्रेवल का एक्स्लिनेशन I hope you like this video, thank you